टोक्यू ओलम्पिक का दूसरा दिन भारत के लिए बेहद खास बन गया क्योंकि देश की बेटी मीरा भाई चानू ने वेट लेफ्टिंग में सिल्वर मेडल अपने नाम कर एक नया इतिहास रच दिया हर और मीरा भाई चानू के अभिनंदन की खबरें आ रही हैं मीरा भाई चानू ने एक बार फिर मिसाल कायम कर दी कि और ठान ले तो कुछ भी करना असंभव नहीं हैं बस जरूरत है हिम्मत और होंसले की वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मेडल जीतने वाली मीरा भाई वेट लिफ्टर में देश का प्रति निधित्व करने वाली एक मात्र खिलाडी हैं उन्होंने 49 किलोग्राम महिला वर्ग के वेट लिफ्टिंग्स परधा में मैडल जीता मीरावाईनी स्नैच में 87 किलो जबकी क्लीन एंड जर्क में 115 किलो का भार उठाया और कुल 202 किलोग्राम का भार उठाया जब चानू वेट लिफ्ट कर रही थी तो देश भर के हर धर्म हर मजब के लोग अपनी नजने चानू पर ठिकाए थे और हाथ जोड यही दुआएं मांग रहे थे कि चानू की ये लिफ्ट हो जाए और चानू ने उमीदों को पूरा कर दिखाया इस तरह वह टोकियो ओलम्पिक 2020 का सिल्वर मैडल जीतने वाली पहली जबकी ओलम्पिक के यतिहास में वेट लिफ्टिंग में मैडल जीतने वाली दूसरी भारती बन गई लेकिन चानू ने इसके लिए कड़ा संघर्ष किया अपने आसूं को ही अपनी ताकत बनाया दरसल रियो ओलम्पिक में मीरा भाई चानू अपना सौप्रतिशत देने के बाद असफल हो गई थी वो समय इतना कठिन था कि चानू तूट गई और पोडियम में ही रोने लगी थी मीरा भाई अकेली नहीं उनके साथ रोया था पूरा मनिपुर और पूरा भारत लेकिन चानू ने अपनी हिम्मत और होंसला और बुलंद किया रियो पोडियम से एक नई सीख लेकर अपने आसूं को ताकत बनाया और मन की आवाज को सुना था जो कह रही थी मुझे कमजोर मत समझना अगले ओलंपिक में पोडियम में मेरा ही डंका बजेगा जो उन्होंने कर दिखाया इसी बीच मीरा बाई ने ट्वीट कर सबका शुकरिया किया मीरा बाई ने कहा कि इस जीत से बहुत खुश हैं वह बीते पांच सालों से ये सपना देख रही थी जो आखिरकार सच हुआ उन्होंने कहा मैं इस पर गर्व महसूस कर रही हूँ इसी के साथ उन्होंने लिखा कि वो अपना मेडल देश को डेडिकेट करना चाहती है उन्होंने अपनी मा और अपने कोच का भी धन्यवाद किया टोक्यो ओलंपिक में सिल्वर जीतने वाली मीराबाई साइखोम चानू है कौन? चलिए इसी बारे में बताते हैं मनिपूर में जन्मी मीराबाई चानू बचपन से ही तीर अंदाजी में अपना करियर बनाना चाहती थी लेकिन आठ्मीं क्लास में उनके मन में वेटलिटिंग में अपना करियर बनाने का विचाहर आया मीराबाई इमफाल की वेटलिटर कुंजरानी से इंस्पाइड हूई और वेटलिटिंग में ही दिल्चस्पी दिखानी शुरू कर दी फिर साल 2014 में ग्लास्गू कॉमनवेल्थ गेम्ज में भी भारत के लिए सिल्वर मेडल जीता चानू का 2016 रियो ओलम्पिक निराशजनक रहा था हालां कि 2016 के रियो ओलम्पिक गेम्ज के क्वालिफाई मैच में मीराबाई चानू ने अपनी अधर्श वेटलिफ्टर कुंजरानी को हरा कर रियो ओलम्पिक गेम्ज में अपनी जगा बनाई थी साल 2017 में हुई वर्ल्ड वेटलिफ्टिंग चैंपियंशिप में मीराबाई ने 48 किलोग्राम वर्ग में गोल्ड मेडल हासिल कर देश का नाम रौशन किया और 2018 में हुए कॉमन वेल्थ गेम्ज में भी गोल्ड मेडल अपने नाम किया मीराबाई के बाद अब भारत की उमीद मेरीकॉम से है दरसल ओपनिंग सेरेमेनी के मार्च पास्ट में मनप्रीच सिंग के साथ मेरीकॉम भी धोजवाक रही जिन्होंने अपना देश का तिरंगा लहरा भारतिये खिलाडियों का मनुबल बढ़ाया बतारी की दुनिया के दिगज महिला मुक्यबाजों में शुमार भारत की मेरीकॉम दूसरी बार उलम्पिक में भाग ले रही है मुहमद अली के आदर्शों पर चलने वाली मेरीकॉम का सपना भारत के लिए टोकियो उलम्पिक में गोल्ड मेडल अपने नाम करना है 25 जुलाई को डोमेनिका की मिगु एलिना हर्नांडे से मेरीकॉम का सामना होगा बतारी की ओलम्पिक में भारत के 9 मुक्यबाजों ने क्वालिफाई किया है जिसमें पूजारानी 75 किलोग्राम भारवर्ग, मेरीकॉम 51 किलोग्राम भारवर्ग, लवलीना बोर गेहम 69 किलोग्राम भारवर्ग, सिमरंजीत कौर 60 किलोग्राम भारवर्ग, महिला वर्ग में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी महिला कुष्टी करने उतरेंगी विनेश फोगार्ट जो भारत को कई मेडल दिला चुकी है इसके अलावा कुष्टी में अंशु मलेक, फ्रीस्टाइल पहलवान, सोनम मलेक, सीमा विसला भी अपना जोहर दिखाएंगी जारखंड राची की तीरंदाज दीपिका कुमारी भी इस बार ओलमफिक्स में मेडल जीतने का सपना लेकर आई हैं दीपिका के पिता ओटो रिक्षा चालक और मानार्स हैं भर की हालट ठीक ना होते हुए भी उन्होंने धनुश में महारत हासिल की और देश के लिए कई मेडल लेकर आई वर्ल्ड चेंपिन्शिप में पांच मेडल जीतने वाली बेडमिंटन प्लेयर पीवी सिंधु भारत की पहली और विश्व की दूसरी महिला हैं उनसे गोल्ड की पूरी उमीद है भारत ने कुछ दिन पहले 16 सदस्य भारती महिला होकी टीम की घोशना की जिसमें आठ खिलाडी ओलंपिक पदारपन करेंगी इसके अलावा शूटिंग में ये शस्वनी मनु भारकर गोल्ड के लिए मुकाबला करेंगी भारती महिला होकी टीम के कप्तान स्टार स्ट्राइकर रानी रामपाल के हाथों होगी सानिया और उनके डबल्स जोड़ीदार अंकिता रहना टेनिस के लिए भारत का प्रतिने धित्व करेंगी बता देंकि सानिया मिर्जा चौथी जबकि अंकिता पहली बार उलम्पिक में डेब्यू करेंगी सानिया उलम्पिक में चार बार हिस्सा लेने वाली पहली भारती खिलाडी होंगी तो ये हैं भारत की वो होनहार बाहोवली बेटियां जिन पर पूरे भारत की निगाहे ठीकी हैं हमें इन बेटियों पर गर्व है नारी की और से नारी शक्ति को हमारा सलाम